kitchen की कुछ ऐसी tips और Tricks जिससे आप अपने खाने को और भी ज़्यादा स्वाद बना सकेंगे, आप अपने घर को, kitchen को इजीली साफ सुथरा और सैनिटाइज रख सकेंगे। साथ ही में कुछ ऐसे tips जिससे आप अपने kitchen के स्पेस को, अपने फ्रिज की स्पेस को इजीली मैनेज कर पाएंगे। लेकिन सबसे पहली ट्रिक हमारी बहुत ही दमदार एक सीक्रेट रेसिपी की है। दोस्तों, अगर आप भी धनिया और पुदीने की घर में चटनी बना रहे हैं तो इसमें मैं आपको एक आज एक सीक्रेट चीज़ बताने जा रहा हूं जिससे आपकी चटनी का स्वाद दुगना हो जाएगा। सबसे पहले हमने धनिया और पुदीने को छील के कटोरी में ले लिया है। धनिया और पुदीना आप देख सकते हैं बेहद ही ज़्यादा फ्रेश लेना है ताकि चटनी की जो खुशबू आए वो बहुत ही बढ़िया और दमदार आए। और साथ में आपने बढ़िया ग्रीन चिलीज ले ली हैं। अब दोस्तों, इसी वीडियो में हमने एक गैजेट यूज़ करा है जो मैंने अपने बुलबुल स्टोर से मंगवाया था। ये है मल्टी कटर जो एक ही साथ आपकी चॉपिंग कर सकता है, जिसमें आप एक ही साइज़ की बहुत ही बढ़िया चॉपिंग कर सकते हैं। तो हमने क्या करा, धनिया पुदीना तो रख लिया था, अब चॉप चॉपिंग के लिए जो हमने बुलबुल ऐप से मंगवाया हुआ गैजेट यूज़ करा है, अब आपको उसका डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाते हैं। ये बहुत ही ईजीली आपकी चीज़ों को एक साथ एक ही साइज़ में काट देता है और आपका समय भी बच जाता है। साथ ही में इसके शार्प ब्लेड्स रस्ट फ्री हैं और इनकी शार्पनेस बहुत ही बढ़िया है ताकि आपकी चीज़ें बहुत जल्दी और आसानी से कट जाएं। अगर आप भी इसको ऑर्डर करना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे ऐप स्टोर का लिंक है, साथ ही में मैं आपको उसमें एक Discount Code भी दूंगा। दोस्तों, इतना ही नहीं, साथ में ये पिलर का भी काम करता है। अपने आलू, गाजर, खीरे जैसी चीज़ों को भी आप इजीली छील सकते हैं। बेहद ही ज़्यादा इकोनॉमिकल है, सस्ता है और आप इजीली ऑर्डर कर सकते हैं इसे। अब दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालने वाला हूँ। आप सोच सकते हैं वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट क्या होगा, मैं जल्दी बताता हूँ। सबसे पहले तो धनिया और पुदीना हमने ऐड करा और हरी मिर्ची डाली, ये तो आप सभी को पता होगा और आप भी अपने घर में इस्तेमाल करते ही होंगे। साथ ही में अब मैं इसमें कुछ अदरक ऐड करने वाला हूँ। अदरक भी चॉप करके ऐड कर लीजिए। ठंड के मौसम में अदरक बेहद ही बढ़िया होती है, शरीर में अच्छी गर्मी देती है। तो अदरक की खुशबू तो आएगी आएगी, साथ में शरीर में गर्मी भी देगी। थोड़ा सा नमक ऐड करा, हल्का सा नींबू डाला इस चटनी को खट्टा करने के लिए। दोस्तों, नींबू के अगर गिटक इसमें पड़ जाए तो प्लीज़ उनको ज़रूर निकाल लीजिए। अब दोस्तों, आपके मन में बात चल रही होगी कि सीक्रेट चीज़ तो अभी तक कुछ भी नहीं डाली, तो चलिए मैं बताता हूँ वो सीक्रेट चीज़ है तो क्या है जो इस चटनी के स्वाद को दुगना बढ़ा देगी। दोस्तों, रोस्टेड मूंगफलियाँ हम इसमें ऐड करने वाले हैं। रोस्टेड मूंगफलियों की वजह से जो इसका स्वाद आएगा वो इसका स्वाद चार गुना हो जाएगा। आप एक बार ज़रूर इस चटनी में रोस्टेड मूंगफलियाँ ऐड करके देखिएगा, इतना बढ़िया क्रिस्प इसका फ्लेवर हो जाता है, आप अपनी उंगलियां चाटते नहीं थकेंगे। तो आप देख सकते हैं ये चटनी फटाफट से हमने लॉक कर दिया अपने जार में। इसको पीस लेते हैं और इसका टेक्सचर दिखाएंगे आपको पीसने के बाद कितनी बढ़िया बन के तैयार हो जाएगी।
इसका बहुत ही रिच कलर आता है। तो चलिए हमारी अगली ट्रिक है अपने फ्रिज के कंपार्टमेंट्स को मैनेज करने के लिए। ये भी कुछ गैजेट्स हैं जो मैंने बहुत ही कम दाम से बुलबुल ऐप से मंगवाए थे। इन्हें भी आप मेरे बुलबुल स्टोर से ऑर्डर कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है इन्हें ऑर्डर करने के लिए और साथ ही में मैं आपको एक Discount Code भी दे रहा हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं ये एडजस्टेबल है, ये एडजस्ट कर सकते हैं आप आगे पीछे कितना भी इनका साइज़ चाहते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। मान लीजिए आपके पास चार संतरे हैं तो और बड़ा कर लिया, दो हैं तो और छोटा कर लिया। मान लीजिए आपका जो सामान है वो ज़्यादा है या कम है, उस हिसाब से आप इसका साइज़ घटा बढ़ा सकते हैं। आपके फ्रिज में कभी-कभी जगह ख़त्म हो जाती है, ये आपका उसमें बेहद ही ज़्यादा मदद करेंगे कि आपकी चीज़ें भी ख़राब ना हो और वो ईज़िली फ्रिज में रखी भी जा सकें। आप चाहे तो इन्हें खुला भी रख सकते हैं और पॉलीथीन में भी रख सकते हैं। तो आप देखिए अब हमने कैसे इन्हें फ्रिज में ईज़िली एडजस्ट करा है, क्योंकि हमारा फ्रिज हो चुका था पूरा फुल, उसमें कुछ जगह नहीं थी। तो हमने क्या करा, इस कंपार्टमेंट की मदद से हमने ईज़िली जगह बना ली। आपको भी अगर ये ऑर्डर करने हैं तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ ज़रूर जाके देखिएगा। बुलबुल ऐप पे ऐसे ढेर सारे गैजेट्स हैं जो आपका रोज़मर्रा में आपकी मदद करेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है मेरे स्टोर का। दोस्तों अगली ट्रिक है हमारी, कभी-कभी जो बर्तन होते हैं अचार के, केचप्स के, उनके जो अंदर का चिकनाहट होती है वो ईज़िली उतर नहीं पाती, लेकिन हम चाहते हैं कि वो ईज़िली उतर जाए और हम इन बॉक्सेस को दोबारा रीयूज़ कर सकें। इनमें खुशबू भी रह जाती है जिनकी वजह से ये रीयूज़ नहीं करे जा सकते। इनकी खुशबू हटाने के लिए, इनकी चकनाहट हटाने के लिए और वापस इनको रीयूजेबल बनाने के लिए हमने क्या करा, थोड़ा सा नमक डाला, थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाला दोनों बॉक्सेस में। अब दोस्तों हम ऐड करेंगे इसमें विनेगर, नमक, बेकिंग सोडा, विनेगर। विनेगर सारी बदबू मार देगा और साथ में अच्छे से क्लीन भी करेगा, बैक्टीरिया फ्री भी करेगा। अब साथ ही में हमने थोड़ा सा इसमें वाटर ऐड करा और वाटर के साथ हम इसमें थोड़ा सा डिश लिक्विड जेल ऐड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने पानी डाल दिया, अब डिश लिक्विड डाल दिया। अब क्या है, हम इसको अच्छे से बंद कर देंगे बॉक्स को दोनों में डालने के बाद और अच्छे से घुमाएंगे। इससे क्या होगा, हमारी जो भी चिकनाहट, जो भी फ्रेगरेंस होगी अचार की, केचप की या किसी भी चीज़ की, वो पूरी तरीके से चली जाएगी और आपको एकदम रिफ्रेशिंग बॉक्सेस मिल जाएंगे। फटाफट से इन बॉक्सेस को हम बंद कर लेते हैं और उसके बाद अच्छे से घुमा लेते हैं। एकदम नीट एंड क्लीन बॉक्स मिलेगा, रीयूज़ कर सकते हैं आप इसको। तो दोस्तों ये जब तक वॉश होते हैं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ इस वीडियो को फटाफट से शेयर कर दीजिएगा ताकि ये अच्छी टिप्स और ट्रिक्स सारे देख सकें, सब ये अच्छी टिप्स और ट्रिक्स जानने के बाद इन्हें यूज़ कर सके और उनको ये मदद कर सकें। दोस्तों साथ ही में इस पेज को ज़रूर हमारे सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी टिप्स और ट्रिक्स बेहतरीन वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे और आप भी हम तक अपना मोटिवेशन पहुंचाते रहें। तो देख लीजिए हमने अच्छे से बॉक्सेस को रिंस करना है। अब इसकी बदबू भी फ्री कर दी हमने, इसका ऑयल भी, चिकनाहट भी फ्री कर दी और इतने शाइनिंग हो जाएंगे ये बर्तन कि आप कहेंगे भाई वाह, ये तो एकदम नए जैसे वापस हमें मिल चुके हैं। रिंस कर लेते हैं इन्हें फटाफट से।
कैसी लगी दोस्तों आपको ये ट्रिक ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये बहुत यूज़फुल थी, बहुत काम की ट्रिक थी। तो चलिए हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की ओर। ये बहुत ही बढ़िया किचन ट्रिक है, आपको बेहद ही ज़्यादा मदद करेगी। क्या आप भी चाहते हैं कि बाहर घर में आया हुआ सामान इस महामारी के समय सैनिटाइज हो जाए, ईजीली हो जाए, काफ़ी सस्ते दाम में हो जाए और आपका ज़्यादा समय भी ना लगे? तो हम आपके लिए ले आए हैं नैनो स्प्रे। इसे भी मैंने बुलबुल ऐप से ही ऑर्डर करा है और आप भी इसे मेरे स्टोर से ले सकते हैं। मेरे बुलबुल स्टोर का आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, जहां आपको एक Discount Code भी मिलेगा। लेकिन ये आपको ऑर्डर क्यों करना है, इसमें क्या खासियत है वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों इससे क्या होता है, बस आपको ईजीली थोड़ा सा अल्कोहल रब या फिर कोई भी सैनिटाइज अल्कोहल डालना है जो इसके साथ आता है, और आपने इसको बस पॉर करना है उल्टा करके, और उसके बाद आपको इसकी अटैचमेंट लगा देनी है। आप देखेंगे कितना इजी टू यूज़ है। बस आपने क्या करा, एक सैनिटाइज स्प्रे डाला और अपने इस मशीन, इस नैनो स्प्रे को बंद करा और उसके बाद इसको ईजीली एक्टिवेट कर लिया। एक्टिवेट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, बस एक बटन दबाना है और आपका एकदम सैनिटाइज स्प्रे चालू हो जाएगा। अब दोस्तों ये कहाँ कहाँ काम में आ सकता है वो तो हम आपको बताएंगे ही। सबसे पहले आपको बताएं ये इजी टू चार्ज है, इसके साथ एक चार्जर भी आता है। ये देखिए फ्रेंड्स, आप बाहर से कोई भी अपना ग्रॉसरी प्रोडक्ट लाए, उनको आपको डर है कि घर में छोटे बच्चे हैं, कोई बुजुर्ग हैं जिनको ईजिली महामारी के समय कोई वायरस ना पकड़े, तो आप क्या करेंगे कि आप इनको सैनिटाइज़ करने की कोशिश करेंगे। आपको सैनिटाइज़ करने के लिए बहुत ही बढ़िया है, ये आपको आसानी से BulBul App पे मिल जाएगा। और साथ ही में मैं आपको एक Discount Code भी दूंगा जिसकी मदद से ये बहुत ही महत्वपूर्ण यूज़फुल चीज़ आप अपने घर में डिस्काउंट के साथ मंगा सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जो आपको मेरे बुलबुल स्टोर तक ले जाएगा और आपको ढेर सारी गैजेट्स वहां देखने को मिलेंगे। मैं चलता हूं, हमारे पेज को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, हमें मोटिवेट करना मत भूलिएगा। Thank you friends.